योगो योगो से हो रहा है में ग्रहनक्षत्रों का सब है खे ब्रह्मान में ग्रह रोज बदलते हैं अपनी चाल आएए जानते हैं इस हफते कौन सी राश्री होगी माला माला जै शनी देव ये भक्तगरों मैं गुरू रजनीश रिशी 38 बटा 18 इस्ट पटेल लगर नई गिल्ली से आज पुले आप सभी के समझ प्रस्तित वाओं आपका अपना सापताहिक राश्री फल जो आपकी चंद्र कुंडली के आधार पर गोचर ग्रहों की दशा के आधार पर बनाया जाता है तो चलिए हम चलते हैं इस सब्था के राशी फल के ओर कन्याराशी वालों ग्रह गोचर की इस्तिती को देखते हुए आपको इस समय सरकार की द्रस्ति से सम्मान प्राप्त होता हुआ दिखाई दे रहा है छोटी मोटी यात्रा की संभावना भी प्रवल होती ही दिखाई दे रही है लेकिन अपने कुरोध पर नेंतर रखने की आपको सलहा दी जाते के आप अपने कुरोध पर नेंतर रखें ऐसा करना है आप के ही हित में होगा कुटुम जनों के साथ आपके सम्मान अच्छे रहेंगे जहां तक भाई बेहनों के साथ सम्मन्दों की पात की आती है तो भाई बेहनों के साथ अच्छे सम्मन्दों के कारण आप उसका समुचित लाग उठा सकेंगे अगर आप अपने मकान से सम्मन्दित या वाहन से सम्मन्दित कुछ उलट फेर करने जा रहे हैं तो यह समय कताई भी आपके लिए अच्छा नहीं है इस प्रियास को फिलाल इस समय के लिए मुल्तवी कर दें तो यह परंपरा निरंतर चलती रहे तो आप इसलिए इस वीडियो को सब्सक्राइब अवश्य करें लाइक अवश्य करें अगर अच्छा लगाए तो कमेंट्स अवश्य करें और अपने इस्टमित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर अवश्य करें प्रियो भाक्त करों आप ऐसे बहुत सारे लोग हमसे शिकायत करते हैं कि हमें ऐसा कौन सा गया है जिसकी वज़े से हमें ठाना, कोट, कचेरी के बार-बार चक्कर लगाने पड़ रहे हैं हमने तो कभी किसी का ऐसा कोई बुरा भी नहीं किया है ऐसे बहुत सारे सवाल हमसे निरंतर लोग करते हैं किकि वो अपनी प्रिया से अपने कश्टों से दुखी है और जानना चाते हैं उसके किछे कारण क्या है तो प्रियो भाक्त करों यहां मैं आपका छोटा सा ज्यान वर्धन करना चाहूँगा पुलिस से जो होती है हमारा जो पुलिस डिपार्टमेंट है हमारा जो मिलिट्री डिपार्टमेंट है वह मंगल से कनेक्टिक डिपार्टमेंट है मंगल ग्रह से सम्वन्दित में बहाँ है मंगल ग्रह केवल जब ही आपको कश्ट पहुँचाते हैं चाहे वो पुलिस के र इस जनम में आपको अश्यव फल आपके बुरे करमों की बुरे फल नहीं प्राब कुएंगे, तो वो उन करमों का लेखा जो का इस जनम में भुगतना पड़ा और जब आपको उन करमों का फल इस जनम में मिलीगा तो खराब मंगल वाले वेक्ति, निश्चित रूप से बार पुलिस के द्वारा परिशान होते हैं, तो उसमें पुलिस का कोई दोष नहीं है, किसी भी पुलिस अदिकारी का दोष नहीं है, यह दोष आपके कर्मों का है, पिछले जन्मों के कर्मों का है, या कई बार इसी जन्मों के कर्मों का है, आपने जवानी में कुछ गलत काम किय मंगल घर को परिशान करने के लिए उससे संवन्दित आपके पाप का जो घड़ा है भरता चला गया पता चला आपको लास्ट में जब आप घड़ा भर जाता है तो मंगल देता प्रकट होते हैं पुलिस की रूप में, मिलिट्री वालों की रूप में और आपको निश्चित पुलिस वाले जो व्यक्ति हैं, वो हमारी सुरच्छा के लिए हैं, मिलिट्री वाले व्यक्ति हमारी सुरच्छा करते हैं, हम रात को लंबी चादर तान के सोते हैं और वो हमारे घरों का, हमारी सीमाओं का, हमारे राष्ट का, हमारी गलियों का, हमारे नगरों का, रात भर जाग जाग के पहरा देते हैं हमारी सुरच्छा करते अत्याधिक तनाओ में एक एक दिन में 16-16 घंटे कारे करके इस देश की इस राष्ट की सेवा करते हैं वो कैसे किसी का दुरा कर सकते हैं आप जो सिकार हैं वो अपने करमों का भुक्तान कर रहे हैं मंगल गरे से समद्दित करमों का भुक्तान कर रहे हैं उसके फलस्वरूप ही मंगल गरे से समद्दित गलत करम किये होंगे तब ही मंगल गरेता पुलिस के रूप में या मिलिटरी के रूप में आप को डंडित करने हाँ आपके मान सम्मान को नस्ट कर जाते हैं और आपको उन डंडेत करते हैं यहां शनीदेजी न्यायादिहिश बनकर वकील बनकर अपोजिट पाइटी के वकील बनकर सरकार के वकील बन कर और जज़ बन कर आपको आपके कर्मों का डंड दिलाकर कारावास की सजा दिलाते हैं जो इस्टूडेंट्स लोग हैं जो विद्यार्थी गड़ हैं उनको सला देना चाहूँगा कि अपना फोकस सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई लिखाई में दें क्योंकि एक केरियर ही और आपकी विद्या ही एक मात आजीवन भर आपके साथ रहने वाले हैं आपकी साबस्त दूसरी चीजों को आपसे छीना जा सकता है लिया जा सकता है किन्तो आपकी विद्या को आपके ज्यान को आपसे कोई नहीं छीन सकता तो हमेशा मन लगाकर पढ़ाई करें और अच्छे से अच्छे नमबर लाने का प्यास करें जिन स्टुडेट्स का पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता या जिनके मेहनुत करने के बाद भी अच्छे नमबर नहीं आते वो बिना किसी जिसके स्क्रीम पर आ रहे हमारे नमबरों पर अपने माता पिता के साथ हमारी एक वीडियो कॉल गुप कराएं या स्वैम वीडियो कॉल करें और हमारा द्वारा दिये गए उपायों का पालन करने पर गारनेटी से आपको आपकी पड़ाय लिखाई में फायदा होगा आपका पढ़ने लिखने में मन लगेगा और आपको पहले से अच्छे नमबर आते रहेंगे जो प्रेमी जन हैं मतले प्रेमी यूवल हैं उनको सला दी जाती है कि वो इस समय का सद्युप्यों कर अपनी जीवन में इस्थिर्ता लाने का प्रयास करें अपने संबन्दों को इस्थाई बनाने का प्रयास करें कटुता से सदे बचना चाहिए उनको जो व्यक्ति शादी शुना हैं उनको सला दी जाती है अपने भाई बहनों के साथ जो आपके रिलेशन हैं उनका मदु रहना आपकी जीवन में आपके जीवन साथी के साथ या आपके व्यापार में जो आपके साथी हैं पार्टनर से उनके साथ अच्छे रिलेशन बनने मे सहायत सिद्ध होंगे हलांकि मोटे तोर पर जो देखा गया है कुमल सभाव के कारण कुमल शरीर के कारण जितने भी कन्याराशी वाले व्यक्ति होते हैं उनकी जो लाइफ पार्टनर का आच्रान होता है धार्मिक परवती के लाइफ पार्टनर सोते हैं फिर भी अन्वन होने की स्थिती में या जादा अन्वन रहने की दशा में आप हमेशा अपने लाइफ पार्टनर से संबंदे ग्रह रतन की एक अमूठी को मंत्र सित तार्ट पतिष्ठा जागरत कराकर सदेव अपने हाथ में धारण करें जिससे कि आपके और आपके लाइफ पार्टनर के बीच में जो संबंदे हमेशा खुश नुमा बने रहें जैसा कि आप सभी भक्तगान पहले से ही जानते हैं कि हर एक व्यक्ति की जो जनम कुटली होती है उसमें जो बैठे हुए ग्रहे होते हैं वो अपनी शक्ति के अनुसार यानि अपनी अपनी अंशों के अनुसार अपनी अपनी इस्थिती के अनुसार कि मतलब वो मारगी हैं वक्री हैं नीच के हैं या उच्च के हैं और किस घर में बैठे हुएं उसी के अनुसार आपको फल देते हैं तो हमारा ये राशी फल जो है कॉमन रूप से पर्टिकुलर राशी के व्यक्तियों के लिए एक मारग दर्शन का कार्विक करता है जिससे उसे ये पता चलता है कि अगर ये साथा ही राशी फल है तो आने वाले सबता के दोरा उसके साथ क्या अच्छा और क्या बुरा होने की संभावना बन रही है तो वैं उसके अनुसार व्यक्ति अपने कर्मों को मिधारित कर आने वाली परिशानियों से बचने का और आने वाले सुबक फलों को दूरी गुणा करने का तिरी गुणा करने का मौका प्राप्त करता है और उसके अनुसार कारी करने से मिश्चित रुप से उसे उत्तम फलों की प्राप्ती होती है भागी की दस्टी से देखा जाए तो भागी का जो सार्थी है इस समय स्वैम आपके सिर पर विराजमान है लेकिन उसका जो रुजहान है वो थोड़ा कहीं दूसरी तरफ लगा हुआ है कहीं दूसरी दिशा में डाइबर्ट हो रहा है इस मतलग विप्रीट सेक्स की तरफ आक पारी हो चाहे आपके अधीनस्त करमचाय की बात हो रही है चाहे आपके बॉस की बात हो रही है आपके सम्मंदों में थोड़ी अरचन आती हुई इस पस्ट दिखाई दे रही है तो अपने सम्मंदों को मदूर बनाने का प्रयास करें उसमें आप अपने कुटों को आमंजनी में व्रदी होगी किन्तु सवता के अंत तक मांसिक रूप से आप थोड़े से परिशान नजर आएंगे अपनी परिशानी को कंट्रोल करें और अपनी आमंजनी को बढ़ाने का भरपूर प्यास करें यहाँ पर कन्याराशी वाले लोगों की कुल मिलाके ओवर ओर ग अग्जी के रतन की अंगुठी को मंत्र सिद्ध, प्राण पतिष्टित और जागरत कराकर किसी ऐसे विद्वान व्यक्ती से जागरत कराकर जिसमें इन मंत्रों को सिद्ध किया हुआ हूँ अगर आप धारण करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सुप परिणाप प्राप्त होंगे अगर आपको ऐसे अंगुठी नहीं मिल पा रहे हैं तो बिना किसी चीज़त कि आप हमारे यहां से अपनी उली का साइज बताकर घर मैठे मंत्र सिद्ध, प्राण पतिष्टित और जागरत अंगुठियां ताप्त कर सकते हैं अगर आप अपने जीवन में किसी भी प्रकार की परिशानी, चाहे और आपके बच्चों का पराई में मनना लगता हो या उनके एक्जाम में अच्छे नमबर नहीं है, आते हो किस वज़े से परिशान है या नौकरी ना मिलने से परिशान है या नौकरी प्रमोशन और बॉस की वज़े से परिशान है या व्यापार की वज़े से परिशान है या धन की कमी की वज़े से परिशान है या फिर आपकी शादी नहीं हो पा रही है या अजर शादी हो गई है तो शादी में ग्रह गलेश की वज़े से परिशान है या संतान ना होने की वज़े से परिशान है या व्यापार में हो रहे गाठे की वज़े से परिशान है या फिर आपके पास अपना मकान नहीं है या अपना व्यापार स्थल नहीं है उसकी वज़े से परिशान है या फिर आप अपनी या अपनी परवार के किसी सद्द से की बीमारे की वज़े से परिशान है तो आप दिना किसी जिज़क के स्क्रीन पर आ रहे है नंबरों पर हम से संपर्ग करके हमारे लिए यानि गुरु रज़नीशनी शी के लिए गुरुमा रुकमनी जी के लिए या स्वामी राज रशी के लिए वीडियो को और भूख कराके उनसे अपनी परेशानियों के उपाए जान सकते हैं जिने करने से निश्चित दुरूप से आपके जीवन में दीवे दीवे करके अभूल तूर वो परवर्तन अवश्य आएगा जो व्यक्ति सनातन हिंदू धम में परम्पिता परमात्मा में और लग्रह देटाओं में असीम आस्ता रखते हुए इन उपायों को सच्चे मन से करते हैं और करने के उपरांथ फल देने के लिए परम्पिता परमात्मा के पर छोड़ देते हैं उन व्यक्तियों को निसंदे इन उपायों को करने से अवश्य फल की प्राप्ति होती है प्रियो भक्त करम अच्छे करम और अपने बुरे करम का फल समझिये अच्छे करम मिलेंगे तो मान सम्मान होगा यही मंदल देता अच्छे करम करने पर नेता बनकर आपको मान सम्मान देते हैं आपको सम्मानित करते हैं राश्पती के मैडल दिलवाते हैं और दूसी तरफ जलत कर्मों के लिए आपको डंडित किया जाता है तो जो लीला है वो कर्मों की लीला है अच्छे करम करेंगे, अच्छा फल पाएंगे, बुरे करम करेंगे निश्चित रूप से बुरा फल आपको अवर्ष्य मिलेगा यहाँ पर मैं कन्या राशी वालों को उनके गहगोचर की स्थिती को देखते हुए पांच मैं से तीन स्टार देता हूँ आज की इस चर्चा को विराम देते हुए शीक ग्री में आप सभी के समझ अगले हफ़ते का राशी फल लेकर पुने प्रस्तोत होगा तब तक के लिए मुझे आग्या दीजे जै शनी दे